मैं आपको Microsoft बिंडो में आपको बताये थे font option यानि कि बिंडो में जो wordpad होता है उसमें font option हलका सा आपको बताया जाता है है ना उसी तरह से इसमें भी font है यारी Microsoft word की तरह ही font है लेकिन थोड़ा इसमें effect अलग है थोड़ा सा अंतर है ना पहले से इसमें थोड़ा सा इस्टा इसमें दियाग जाता है अगर बात करें तो बताया जा रहा है कि through this options we can change आप इस options से change कर सकते हैं selected text font size bold italic subscript superscript clear formatting test highlight color change case growth font font type effect etc समझ रहा है यह इतने सारे गुण इसके बताया जा रहा है कि font में इतने सारे परिबर्तान आप कर सकते हैं वो भी selected text जो आप के द्वारा select कियेगे test हो समझ रहे हैं यह नहीं कि बिना selected का select रहेगा तो आप उसमें परिबर्तन कर सकते हैं उसमें परिबर्तन नहीं होगा लेकिन उस जिस step तक आपने परिबर्तन नहीं किया जहां करसर रख करके परिबर्तन किया है वहां से अब से जो लिखेंग उसमें परिबर्तन होने लेते हैं समझ रहे हैं ना यह चुझ रहे हैं देखिए फांट पड़ते हैं इस प्रैटिकल सीट पर आते हम देखते हैं कैसे आपका फांट आपका परिवर्थन करता है और इसमें हम कोई ऐसा डाक्मेंट लेते हैं जिसमें कुछ मैटर लिखा हूँ कुछ ऐसा मैटर नहीं लग रहा है जिसमें कुछ लिखा हूँ यह देखें आपका कोई टेस्ट पहले शलिख चुपए हैं यह कोई लिखा हुआ निलेश कोई है निलेश नामका निलेश सिंग कोई है जिसने लिखा हुआ है यह टेस्ट है ना आप इन टेस्टों में आप किसी तरह का परिवर्तन कर सकते हैं है ना जैसे कि हम टेस्ट को शलिट करते हैं और इसमें फांट आप्शन का प्रियोक करते हैं आप देखिए फांट आप्शन का फांट का अलग से सरीज आपको यह अलग से आपका एक टेग टाइप का आपको दिया रहता है आप इसमें यूज़ कर सकते हैं आप किस तरह का परिवर्तन चाहते हैं इसमें आपको दिया है जैसे फांट में दिया है कि बोल्ड आप बोल्ड कर सकते हैं इटैलिक कर सकते हैं अंडर लाइन कर सकते हैं लेकिन याद रखिए कि जो टेस्ट सेलेक्ट है जैसे हमको बोल्ड करना सेलेक्ट है हम इसको बोल्ड देखिए यारी कि जो टेस्ट है उन टेस्टों में आप परिवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् तेस्ट कू सलेक्टेड़ टेस्ट में आप जैसे कि आप इसके अंडरलाइन् चाहती है तो आप इस पर क्लिक कर दिज़ें अंडरलाइन हो जाएक जाएक जैसे क्या नीचे नीचे लाइनिंग हो जाएगी कभी कभी ऐसा होता है है कि हम कुछ लिखे नहीं रहते हैं मैं या अब से लिखने जा रहे होते हैं उसमें परिवर्तन करना है हम जो आप से लिखने जा रहे हैं उसमें उसमें कुछ लिखना आ Persian तयसे कि अभी जेहां हैं जो टेस्ट देख रहें एसे रेड़ कलर में लिख रहा हमें चाहिए कलर यहन की ब्लैक सा हम अभी को अभुषरर का कलर बदलेंगे कुए देखेज़े हम यह पर आएंगे अचीलिक दिया हम पर आपके मेड़ दिया यानि ब्लैक कलर में काले कलर में लिखना शुरू कर देगा देखे अब तक रेड़ लिख रहा था है अब तो ब्लैक लिखने लगा ठीक है अभी हमें इस ट्रिक तो चाहिए यानि कि करेक्टर के बीच बीच से लाइनिंग करास होनी चाहिए तो आप इसको सलेट कि दे और या अब से जो लिखेंग उसमें चाहिए तब आप इसमें बदल दीजिए यहां से अब आप जो लिखेंगे उसके बीच में लाइनिंग आएगी कि देख रहा है कि यानि टेस्ट के बीच बीच में लाइनिंग आये हमने इसमें नहीं आया यह जो टेस्ट प्रग्यां कम्पीूटर या प्रग्यां लिखा है जो पहले से लिखा था उसमें नहीं आया उसमें जदि आपको लाना है तो आपको इसको select करना होगा है न और अब इसमें बदलना होगा बीच में लाइनिंग चाहिए या चाहिए आपका italic italic तिर्चा हो गया तो आप इस तरह से आप इसमें परिवर्टान कर शक्ते हैं बिधां तो समझ में गया है आचया यह nya आप चाहिए एक आपशन और है किलियर फ़ार्मेंटिंग ये जैसे परिबर्टन कर देते हैं इसमें हमने इसका अपर केस कर दिया इसका मैंने इसको हाइलाइट कलर कर दिया इसका कलर भी मैंने आप ब्लैक की जगह कोई दूसरा कलर दे दिया इस तरह प्राना चाहिए ना इसका कलर हमने ब्लैक कलर की जगह दूसरा कलर दे यह तमाम तरह के परिवर्टन हमने कर दिया अब हमें यह स्टाइल नहीं चाहिए अच्छा नहीं लग रहा है तो हम कर देंगे यहां पर आएंगे और इसके लिखा क्लियर फार्मेटिंग समझ रहे हैं जीतना बड़ा चोटा जो कुछ किये थे हर्ट गया है इसमें एक चीज़ क्लियर नहीं हुआ है हाइलाइट बाकी मैटर बड़ा था मैटर का कलर दूसरा था यह क्या हो गया इनार फांट को बदल सकेंगे हो जाएगा ना फांट आप्शन कर लेंगे बहुत आसाना है इसमें बहुत कुछ नहीं है आप आसानी से फांट को कर सकते हैं अब अगला आप्शन पर आएं फांट में कोई प्राब्लम नहीं होना चाहिए अगला आप्शन समझे आप फांट आप नमबर लाइन से पहले जो टेस्ट लिखे हैं उसकी लाइन से पहले आप किसी तरह का बुलेश्ट लगा सकते है यह नमबर भी लिख सकते हैं नमबर में एक दो तीन के करम में भी आप इसको लिख सकते हैं इसको करते हैं बुलेश्ट इंड नमबर समझ रहे हैं आगे देखें कैसे करते हैं प्रेटकल सीट पे आएं इस पर लिखा है रिमेंबर कर लेते हैं इसको करते हैं बुलेश्ट इंड नमबरिंग आपसंस एड बुलेश्ट आ नमबर टू दे सलेक्टेड पैराग्राफ मोडिफाइब नमबरिंग फार्मेट या तमाम तरह के पैराग्राफ नमबरिंग फार्मेट आदिको आप इसे इसकी सहायता से चेंजिस कर सकते हैं क्या तमारा टेस्ट हम कर्सर रखे हुए हैं और जिस कर्सर जिस लाइन में कर्सर है उस पर हाँ पाएंगे और यहां पर इसके बुलेश्ट लगा सकते हैं यहां देखिए कर्सर रखे रही है और यहां पर आईए बुलेश्ट यह वाला बुलेश्ट अच्छा लग रहा है अठ्यां को समझ रहे यह अच्छा रही है अगया है हटा दिश्बूरिस्ट यह वार साथ अच्छा लगना कैसे ऐसा होता है लगा सकते आप जरूरत की हिसाप से अप यूज कर सकते हैं कि नहीं होगा इसलिए नहीं होगा डियर क्योंकि यह जो टेस्ट की लाइन लिखी गई है वह आपकी रेड कलर की है यहां पर तो यह तो लाइन में था ही नहीं अब अब इस पर लगाएंगे तो ग्रीन आएगा जो कलर का रहेगा जो जिस कलर में को लाइनिंग है डियर उस कलर में आएगा ठीकर बाइडिफाल्ट सेटिंग है यह आपका औफिस के बाइडिफाल्ट सटींगा समझ रहे ना कोई प्राब्लम इस में अब हो जाएगा ना तो इस हिसाफ से आप इनका करम से यूज चरेंगे या क्रम से आप इसका प्रयोग कर शक्ते हैं कोई प्राब्लम इसमें बुलेश्ट नंबरिंग आपने समय लिया है अगला आप सब्सक्राइब कि इनक्रेज और डीक्रेज जो लाइनिंग जो टेक्स्ट आधी पर लिख रहे हैं तो आप उसमें इनक्रेज और डीक्रेज करेंगे लिखते हैं डीक्रेज और इनक्रेज देट आप से इंडेंट लेबल आप दस सलेक्टेड पैराग्राफ जो भी आपके द्वारा शिलेट किये पैराग्राफ होंगे आदिको आप इससे इनक्रेज और डीक्रेज करेंगे कि समझे आप जो भी उंगे उस पर आप कर्शा रख लिजे प्रेटकल सीट पर आईए और कर्शा रखे कहीं भी रख लिजे हम यहां रखें हैं कि अधीब लाल है लोग इनक्रेट डिक्रेट पर आते हैं देखें यहां पर है आप इस पर रखें कि है न कि यहां आपका क्या है इनक्रेज और यह आपका डिक्रेज अगर हम इनक्रेज और डिक्रेज करने तो हो क्या रहा है यह देखें कि यहां पर है मेरा कर्शर यहां है और हम क्या करते हैं यहां पर इनक्रेज करते देखें यह डिक्रेज करते हैं कुछ हैं इतने कंए समझे रहे हैं यह आपका लाइन यानि कि झो इंक्रेज आ कर शकते हैं यह चिदे हैं है कि अगला देखें आप अगली हेडलाइन प्रैटिकल समझ में आ गया आगे बढ़ता है इन क्रेज डिक्रेज के बाद पैराग्राफ इनक्रेज डिक्रेज के बाद इस्टाइल है ना अलग-अलगी style होती है आप लों की भुता ना कोई कोई style है कोई कोई style है क्या करता कोई बाल किसी तरह से जार के आ रहा है कोई किसी तरह से आ रहा है इसको करें अगला आप देखें style option क्या आप से style क्या चीथ है क्या आप से इस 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 आप्सन से आप चाहेंगे तो फांट आप्शन से यानि style का प्रियोग करेंगे इस इसमें देखें फिगर में आप थोड़ा सा देखेंगे तो आपको समझ में आएगा style में एक तरक यह style है पहली style नार्मल एक यह no space के साथ style है यह heading के हिसाब से style है तमाम तरक style है आपको जिस तरक style है पसंद आती हो आप उस तरक style को आप यूज करें है ना आप practical seat पर आएं practical seat पर समसेंगे कि कैसे style का यूज करते हैं हमारे पास कुछ टेस्ट है कि सिल्फा कुछ लिखिए है कि जैकिशन कौन दर्बार खोल के रखें है इस पर नजर रखें है हम यह जो टेस्ट लिखे हुए हैं हम यह यह पर है हैं और इसको देखते हैं style पर यूज करते हैं यह तमाम देखिए आपकी style आपको यहां पर दिख रही है यहां जो भी style ने दिख रहे हैं आप जूस तरह के style का प्योग करेंगे यहां पर देखेंगे तो इस क्राल भी दिया है आप इनी इस क्राल पर क्लिक करके आप इनका क्रमस्व यूज कर लेंगे इस क्राल पर क्लिक करके आप नए style को भी ले सकते हैं फिलाल देखें यह भी मार्क लगाएं डियर इसमें आप टेस्ट को तेस्ट पर style नज़र रखिए देखिए किस तरह की style लग रही है देखिए एक इसमें नज़र रखिए इस तरह भैंकर style लीजिए तब जादा समझ में आएगा उसतर सिंपल style आपको समझ में नहीं आ रही थी है कि समझ रहे हैं कि अच्छा इस टाइले तक कब समझ में आती है कि जब बहुत भीषण परिवर्टर हो जाए अगर लाल है तुरंत काला पड़ जाए तब समझ में आता है अच्छा लड़के जड़ी सब्जियां बनाते ते उनको कैसे पता चलता है कि अब तड़का हो गया है लड़कों को खाना बनाते समय सब्जियों का कैसे पता चलता है सब्जियां जब तड़का देते जब तक काला नहीं हो जाता है तब तक उनको नहीं पता चलता है कि अब तड़का सही हो गया है हम लोग में इतना नभव नहीं है कि हम लोग को क्या मालूम की तड़का लाल होता है कि काला तो जब जला हुआ दिखता है तो हमें लगता है अब तड़का ठीक ठाक है यह बात होती है तो बात समझ आगी ने तड़का वाली तो तड़का में भीचाट परिवर्तन इसमें रेड से काला जब तक नहीं आपको यह होगा इसमें तमाम इस्टाइल हैं देख लिजिएगा ने एक ही का मतलब आप इसको सेलेट कर लिजे भीना सिलेटेड मैंने आपको बताया है यह सलेकेट कर लिया कि यह लाल से का तो यह होता है तो आपने इस्टाइल समझ लिया इस्टाइल में साथ कोई शंदे हो तो आप बुलिएगा आगे देखे अगला आप्शन इडिटिंग आप्शन आता है आपको फाइंड यानि की ढूडने के लिए फाइंड का साथ कर्ट सी टी आरेल क्या चीज़ है का इस्ट्रोल के साथ यह यानि की शी टी आरेल के साथ प्लस का मतलब प्लस मत्दब आने लगना तो लोग देखते हैं पहलवान हो ना अपना गुन गाना चाहिए हम बता रहे हैं मैं अभी बता रहा हूं डियर अभी देखे सी टी आरेल के साथ यह दबाना तुम लोग प्लस मत्दबा दे रहा है हम लोग भी सीख रहे तो ऐसा ही किए थय मैं जब वार्म बूटिंग में क्या करना पता तीन बट्वो के साथ दबाना होता एं कि अल्ट को प्लस प्लस अल्ट प्लस डिलीट तीनों बट्टों के एक साथ दवाना रता तो हमको सर्पढ़ाते थे तब तो डिश्टल बोर्ड यह सब कुछ था नहीं न कंप्यूटर भी नहीं मिलता तो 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 यह चीज़ें होती थे तो उसमें क्या था कि जब हम लोग पाते थे फिर प्लस दबाते थे फिर अल्ट दबाते थे फिर प्लस दबाते थे फिर डिलीट दबाते थे नहीं होता था कि समझ रहें ना तो यह समस्पेशियल बटनों के साथ में प्लस का मतलब इस बटन को होल्ड रखिये और फिर इसके बाद इसको दबाते हैं समझ रह इडेती आप्षिप फार्मेंटिंग जो भी आपके टेस्ट फार्मेंटिंग होंगे आधिको आप इसे इसकी सहायता से find कर सकते हैं, तो यानि कि आप उसको धूर सकते हैं。 practical seat पे आईए, देखते हैं, क्या रही आप से? find, कौन साप्तम बताये हैं आपको shortcut? कट आप कंट्रोल सबसे पहले दबाईए कि फिर इसके बाद इफ दबाईए कंट्रोल दबाए रहे फिर इफ दबा दिजे यह आपको मिल गया में हम लिखेंगे क्या चीज हमको ढूड़ना है यहाँ दिजैंगे रहना चाहिए आप आम अप लोग अपने यह मैं पैसा निकाल पैसा निकाल पैसा रहेगा तब तो मिलेगा घृत इसलिए आप यहां पर देखना चाहिए कि यह मैंटर मेरे पास सायद हो तब आप उसको झूणते यहां करसर रख लिजी और यहां पर धूढ़िए जैसे कि मालीजें हम तो इस सब्दों के आफने बारे में नहीं जानते कि क्या लिखा क्या नहीं हम इज बड़ा सब्द हैं हम इज लिखते हैं और इसको धूरने का प्यास कर दिखे बादे पया जो होता है मिला हुआ है इसलिए दिखा देख आए और कई हैं हुआ है लेकर सम्भावित चीजों को हमने तो यह तो जान भूज़के नहीं दूडाना कि ममता आई है एसा तो मैंने नहीं दूडा लेकिन इस में ऐसा डुडा कि यह संभावित सब्द हो में और भी और यहां ए इस तरह से आप इसको ढूंड सकते हैं उस तरह समें ढूंडने में समय लग जाता है इस तरह से देख लाइटेन करते जा रहा है कि आपको जब सब को ढूंड ने बता लेगा तब आप कएगा ये वर्ड फीरी शार्चिंग डाक्मेंट इन डाक्मेंटों में हम व्र्ड को सर्च करके अनिकी जितने भी थे सब को ढूंड करके फिनिश कर दिया अब इसके बाद नहीं ऑस्वेंद में आ गया अप लोग है वोग सर्च करेंगे कर lush करते कैसे में कल को होगा तो नहीं मैं जान रहा आप उसे प्रेटकल होगा नहीं आप आप इतने समय धार होते तो प्रेटकल में परसान क्यों समय रहे हैं आप ऐसे करेंगे इस सफेद पन्ने में डूड़ेंगे अब तो आप लोग समझोगे ने कैसे डूड़ते हैं समय रहे हैं प्रेटिकल करना है तो पहले कुछ नहीं कुछ दो-चार लाइने लिखा होना चाहिए ठीक है उसके बाद ही प्रेटिकल किजेगा ठीक है आते हैं अनुवाल दनुवाल बस हो गया प्रेटिकल सुरूँ सर जी के 15 वर्सों का अनुभव हम एक ही मिनट में लेके चले जाते हैं समझ रहे ना हम 15-17 साल से पढ़ा रहे लगाता है और हमें जानका हमें कंप्यूटर का अनुभव नहीं हो पाता है तुम लोग आते हैं तो दस मिनट में सोचते हैं बस आज ही सारा चीज रसगार के लेके चले जाए बस आज ही सीख लेते हैं अनुभव तेट्स आप लोग का है तो आप समझे ना है फाइंड करना तो टेस्ट लिखा होना जरूरी है तब ही आप उसको फाइंड करिएगा ठीक है आगे बढ़ते हैं फाइंड के बाद अगला आप्शन हाइंड का प्रेटिकल आप ने समय ही अगला आपस्छन समझे को टू आपसन को जानते हैं गोटू कहोंसा आप्शन गोटू जाना है यानि गोटू जब आपके पास मैसिज है जब आप देख लिजिए नप प्रेटिकल करते हैं यह आप lado कई आपके लास पूछताओ डियर कौन से पेज नंबर पढ़ाना है कि बोलता हूं ने कौन पेज नंबर पढ़ा रहा तो आप बताते साथ 16 17 14 10 ऐसे बोलते हैं तो हम क्या करते हैं गोटू आपसर में आते हैं और गोटू में या लिख देते हैं कि किस पेज पर जाना उस पेज का नंबर लि ऐसा ही है कि आप अपने पेज नंबर लाइन नंबर सेक्शन नंबर आज नंबरों में जाना चाहते हैं तो आप गोटू आपसर से जा सकते हैं अब देखें गोटू आपसर में समसे in Microsoft Word scroll through the document जो भी आपके document होंगे text कर document in selected line, page, section with special characters you specify आद specified permitted में आद में आप इसे इसकी सहाता से गोटू के माध्यम से आप जा सकते हैं समझ रहे हैं आइए प्रेटिकल सीट पर समझते हैं कि गोटू आखिन है क्या आप भी इसी तरह के ले लिजिएगा मैंटर ठीक है इस तरह से आप इसमें तभी आप इसका प्रेटिकल कर सकेंगे चले हम राइन यहां हम पेoti, पेज बढ़ा लेतें अगर आपको पेज की प्राबलम है तो हम पेज बढ़ा लेते हैं प्रेटकल भी आपका सुचार रूप से हो जाएगा अगर आपका एक पेज रहेगा तो भी आप गोटू आपसन का प्रेटकल कर लेंगे लेकिन उसमें मैसेज कुछ लिखा तो होना चाहिए मेरा कर्शर आप देखेंगे तो मेरा कर्शर आपके फर्स्ट लाइन में याँ पर है अब हम आते हैं गोटू में यानि कि आप गोटू पर क्लिक करेंगे हमें जाना का है थोड़ा सा समझ लीजिए मेरे पास पूरी तयारी तो नहीं है लेकिन कुछ प्रेटकल मैं करा सकता उसका गोटू का जैसे पेज नंबर जाना चाहते हैं सेक्शन नंबर जाना चाहते हैं लाइन नंबर जाना चाहते हैं यह तमाम आप सम्देख रहे हैं आ समय रहे हैं ना वहाँ पर आप इसे इसकी सहायता से जा सकते हैं कोई प्राब्लम इसमें आप जहां जाना चाह रहे हैं आप वहाँ पर जा सकते हैं जैसे हमें लाइन नमबर पर जाना है तो हम सबसे पर लाइन सेलेट कर लेंगे और यहाँ पर लिख देंगे लाइन नमबर 20 क्या लिख देंगे लाइन नमबर 20 हम चले गए लाइन नमबर 20 पर देखिए मेरा करसर आया हुगा देखिए यहां यह आपका है लैंड डाटर ट्रांसमेशन देखने अपने से आ गया आप चाहें तो बैटके गिन सकते हैं इसको यहां से गिनेंगे उपर ते से देखि जाने हैं समय रहे ना संभाव्याइज नहीं है अ देखिए अगहला अगरह लेक्छी से देखते आपने इस तरह कि दएख लिया अब हमने भी माना लिए खेर पेज हम लोग जानी रहें कि दो यह तो पेज नंबर दो पर बहुंट जा सकते हैं मैं पेज नंबर दूपर आगया मेरा करसर यहां है इस पर नजए रखें ये इस तरफ से आप उसकी सहाता से चाब सकते हैं यह इस तरफ से आप इस परिवर्टन कर सकेंगे और ठीक है आपको यह समझ में आ गया गोटु आप्षन अब अगला आप समझें बहुत अच्छे अच्छे आप्षन है इसके अंतरगर अगला आप्षन सम्झेए गोटू आप्षन के बाद रिपलेश आप्षन control प्लस यच कौनसे आप्षन है control के साथ जदी यच बटन दबाते हैं तो क्या होगा यानि कि रिपलेश रिक्वार्मेंट आएगी replace यानि पुराने टेस्ट की जगह नए टेक्स्टों को आप इसे इसकी सहाथा से बदल देंगे समझ रहे हैं? समस्था जाए replace option search for replace the specified test or formatting जो भी आपके test or formatting आधी होंगे आधी को आप इसे इसकी सहाथा से replace कर देंगे replace का मतलब आप उसको बदल शक्ते क्या कर सकते हैं replace कर सकते हैं नहीं आप उसको बदल सकेंगे है ना यानि कि आप उसने परिवर्द कर शक्ते हैं कि आई इस प्रैटिकल सीट पे संभचे हैं हम लोग है कि यह मेरा आपका डॉक्मेंट है हम इन प्राक्मेंटों में कहीं पर कोई चीज बदलना चाहते हैं है न तो क्या करेंगे आप सबसे पहले आएंगे अपर इडिटिंग मेनू के इंतर गता और आएंगे replace replace में सबसे पहले लिखेंगे उस सब्द को जिस सब्द को हम ढूड़ना चाहते हैं सबसे पहला सब्द find what होना चाहिए क्या होना चाहिए find what क्या चीज ढूड़ना चाहते हैं आप उसको यहां पर type करिए जिससे के मान लिजे find what में हम ढूड़ना क्या चाहते हैं कि जैसे कि हम ढूड़ना चाहते हैं दस सब्द क्या सब्द काउन सब्द को लिखेंगे दस सब्द को लिखेंगे फिर उसके बाद replace bit में आएंगे आप उहां पर बदलना क्या चाहते हैं उसको लिखेंगे अकिर बदलना क्या चाहते हैं जिसे मान लिजिए हम 10 सब्द की जगा लिखेंगे यहां पर मान लिजिए 10 की जगा हम अमित करना चाहते हैं नया शब्द निव सब्द रहेगा तो जल्ली समझ माई जाए लिख देंगे हम अमित कहां पर बदल लिखेंगे replace with में लिखेंगे जो सब्द बदलना चाहते हैं ठीक है अब इसके बाद अमित लिख दिए अब इसके बाद क्या करेंगे सबसे पाले find करते पहला पहला मारा प्रेटिकल है देखे यह सब यहाँ मिला दो लिखार networking is the लिख दिया अब यहाँ पर बदलेंगे आपड़ करेंगे सिंगल बार यह बार करें रिख लिखेंगे आप बदल दिया कि नहीं बदल दिया आप दीखेंगे तो आपको यहाँ पर क्या बदल के दे दिया दे दिया कि networking इद अमित प्रोसेस समझ रहे हैं इस तरह से परिवर्तन हो जा रहा है अगर आप चाहते हैं कि जितने जगह इद पैराग्राफों में जितने जगह द लिखा है सब जगह बदलना चाहते कहीं नहीं छोड़ना चाहते है तो हम क्या करेंगे replace all पर click कर देंगे क्या किया replace all पर मैं click कर दूंगा तो replace all पर जैसे ही मैंने click किया वैसे आप इस पर देख रहे होंगे क्या लिखा हुआ है कि word is Kara has completed in search of the document and made of the Kara आप से 14 आइटमों को replace कर दिया समझ रहे एक दो नहीं अब तक 14 बार पाया है उस document को ठीक है यानि 10 सब्द को 14 बार आपको पाया है उतने बार सब जगह पर बदल दिया समझ रहे हैं कोई दिकत इसमें तो आप इस तरह से आप इनका करम सब परिवर्तन कर लेंगे लाई आमित भी आ गया और भी जगह जगह यहां भी आ गया और भी कई वहां भी है यहां भी देखे आपका इस सब्द में कुछ रा होगा वहां भी बदल दिया चितना जगह का वहाँ पर बदल दिया ठीक है कर लेंगे आप लोग रेप्लेस समय में आ गया अगला आप बढ़ते हैं लोग अगले करमों में अब अगला आप चाहिए सेलेक्ट आल सेलेक्ट मींस चुनना होता है और याली का आल आल मींस सबको क्या चीज है जीतना भी मैंसेज होगा सबको सलेक्ट कर लेगा समझ रहे हैं क्या करेंगे सबी को सलेक्ट कर लेंगे लिखता दिस आप्शन सेलेक्ट आल टेस्ट एन ग्राफिक इन दे एक्टिव विंडो या जो भी एक्टिव विंडो खुले विंडो होंगे आज सबको हम इसकी सहाःता से select all कर सकते हैं आल कमतलब हम सभी को चुन सकते हैं आई ये प्नेटड़शीन स्मücht्च है कि यह देखिए हम इसको select कर रहे हैं कैसे इसको नह läuft कर है न करें हम इसको क्या तैनि लेकिन हम क्या करना करते स्ंटलेट आल करना चाहते हैं आल मतलब सब को select करना चाहते हैं समय रहे हैं क्या करना चाहते है select all करना चाहते यानि कि जितने matter हैं हम सब को select करना चाहते हैं तो हम यह तो start cut का प्रियोग करे control plus a से या फिर हम यहाँ से आएं और select all पर click कर दे दोनों तरीका हैं कोई जरूरी नहीं आप यहां पर आए और क्लिक कर देखिए आप देख रहे हैं कि जीतना भी मेरे पास मैंटर रहा होगा चाहे एक पेज का हो चाहे दस पेज का हो शब को क्या किया सेलेट कर दिया कोई दिक्क्त है इसमें उस तरह जो हमको सेलेट करना रहा था हम कहीं एक साइड में रखते करसर को और यह सेलेट करने का सिस्टम बनाते हैं एक अवह इतना टाइम लग रहा दियार इतना समय में तो यह सलेक्ट होगा है कि समय रहे हैं इतना समय लगा हमें सेलेक्ट करने में इन्त को अभी कहीं छूट नगया होए भी डर रहेगा लेकिन आप जब सलेक्ट आल करेंगे कंट्रोल प्लस ए दबाएंगे या नार्मली आप साटक से करेंगे तो सब को जितना मैंटर होगा उन सभी को सेलेक्ट करेंगे इसमें कोई संद्रे है कि कर लेंगे ना आप कल करेंगे अब अगला आपसंद देखें अगला अपसंद सलेक्ट अबजेक्ट है अब तक आपका स्ब्यक्ट था यानि स्ब्यक्ट अब कौन साब्स अबत मतों सेलेक्ट अबजेक्ट सेड़्िएल डेखें चैंज्ट्य साथ है नहीं सेलेक्शन कर्शर so that you can select and move in the object in document आद ये अपने अब्जेक्टों और डाक्मेंटों को आप इसमें से select करेंगे या select कर सकते हैं ठीक है आप प्रेटिकल साइट पे आदेए प्रेटिकल में देखते हैं सेलेक्ट अब्जेक्ट का मतलब क्या कर रहा है हमें आपर थोड़ा से कुछ फोटो या ऐसा कुछ ले लेते हैं जो इन से अलग हो जो हमारे जो टेस्ट हैं टेस्ट से अलग हो क्या चीज़ा है हमारा जो है वो टेस्ट से अलग हो देखिए और भी हम ले लेते हैं देखिए आप देहरे है यह मारे पास हो गया है कि में सेलेक्ट पर आते हैं कि मेरे पास कोई चीन सेलेक्ट है भी फिलाल तो कुछ नहीं सेलेक्ट हमने किया देख लिजी है आफ हम यहां करसर रखें और यहां आए और यह लिखा है सेलेक्ट अब्जिक्ट देखे हम सेलेक्ट पर क्लिक किये अब जो मेरा कर्षर है कर्षर तो ऐसे आपको इस तरह पता यहां देखे यह मेरा कर्षर जो मोमेंट हो रहा जो पॉइंटर माउस पॉइंटर जो मोमेंट हो रहा किस तरह को रहा देख रहे हैं किस तरह का मोमेंट हो रहा केवल अब्जेक्ट सेलेट के लिए केवल इस तरह की चीज़ों को सेलेट करने के लिए अच्छा ठीक है अब हमें अब्जेक्ट नहीं सेलेट करना हम डबल क्लिक कर अब आप देखेंगे तीस तरह कमेरा आरा का समयझ रहे हैं किस तरह से आपके करसर की तरह से दिख़़रा है अब जेक्ट पर आएगा तें लेकिन नहीं हम जब सेलेक्ट पर आये और सेलेक्ट अबज्ट पर क्लिक किए तो मेरा करसर हर जगह चारो यानि पूरी वर्किंग एरिया में यह देख रहे हैं आयरो की तरह से मोमेंट हो रहा देख रहे हैं आप किस तरह से क्यूं उसे कतन सलेक्ट अबजेक्ट मोड यानि कि यह मेरा सलेक्ट अबजेक्ट मोड में देखे इस तरह का है सलेक्ट अबजे यहाँ देखिये फिर आभ चैंट सेलेक्ट हो रहा नहीं हो रहा क्योंकि यह planet सेलेक्ट मोड में है आप हटाना चाहते क्या कनेगी डबल क्लिक करते कित टेक्स्ट एसकी सिम्लेर ठाहर मेंटिंग का मतलब एक दूसरे से मैंचम मेंचम माले हैं चाहिखों को केवल सेलेक्ट किया जाए सबसिमिलर देखें सेलेक्ट ने कोगेगए तो इंटरनेशनल नेटवर्क है यह सिमिलर इससे मैच नहीं करता इसमें हमने थोड़ा सा परिवर्टन कर रहा था ना देख रहते आप लो इस्टाइल इस्टाइल लगा रहे थे इसलिए इसको सलेट किया इसको नहीं सलेट किया बाकी मैंने बाकि सब एकी जैसा Similar है एक जैसा है तो Select कर दिया लेकिन नहीं हम क्या करते हैं हम इस Message की इतने को Select किये और इसकी Style बदल दिये और इसको भी Select किये और इसकी Style दो थी इसको मैंने बदल दिया अब हम Similar इसको करेंगे यहां करसर रखेंगे और test similar पर आते हैं यानि select टेक्स्ट similar क्लिक करते हैं अब देखिए यह matching कर रहा है इसमें देखें कुछ प्राबलम में रुकें करसा रखते हैं फिर से आते हैं टेश्ट सिमिलर देखें यह बारे देखें यह select अलग है और नीचे आज यह नीचे को मिलाते हैं अच्छा यह style है एक दूसरे से match कर रहा है इसलिए ऐसा कर रहा है हम इसके similarity बदलते हैं कुछ और करते हैं यह ले लिजे इसका कुछ और similarity करते हैं यह यह ले लिजे हैं अब हम similar करते हैं अब फिर से टेश्ट मिलाते हैं देखें इसको select किया इसको नहीं किया अब उपर वाले को भी नहीं select किया इधर एक जो था समझ में आ गया अगर हम यहां पर करसर करके select similar करते हैं तो क्या करता है केवल उसी को किया बाकी तो सब को deselect कर दिया देख लिए नीचे वाले को भी deselect कर दिया समझ रहे ना मिलता जूलता ठीक है फिलाल आज के लिए तना रहने दिजे अगले दिन हम पढ़ेंगे insert tab insert tab में सबसे पहला option आप सीखेंगे cover page यारी page का cover कैसे बनाएंगे पेज को सुंदर करण कलर देना है या सुंदरी तरह से बनाना है हम page cover पढ़ेंगे ठीक है